तो लास्ट वीडियो के अंदर rimuru को पता चल गया था कि अभी कभी भी ईस्टर्न एम्पायर जो है वो उसके कंट्री के ऊपर अटैक कर सकता है। इसलिए वहाँ पर rimuru और रैमरिस मिलके एक प्लान बनाते हैं, जहाँ पर रैमरिस rimuru को बोलती है कि मैं अपनी स्किल का यूज़ करके अपनी पूरी की पूरी सिटी को जो है वो डंजन के अंदर टेलीपोर्ट करा सकती हूँ, जिससे होगा ये कि जब ईस्टर्न एम्पायर जो है वो हमारे ऊपर अटैक करने आएगा, उन लोग को वहाँ पर अपनी सिटी दिखेगी ही नहीं, तो वहाँ पर उनको अपने साथ लड़ने के लिए और कोई ऑप्शन नहीं बचेगा, उनको सीधा हमारे डंजन के अंदर ही आना पड़ेगा। और हमारी डंजन इतनी ज्यादा स्ट्रांग है कि अगर ईस्टर्न एम्पायर भाई हजारों लाखों सोल्जर्स को भी हमारे डंजन के अंदर भेजता है तो अपने फ्लोर के बॉसेस जो है वो उनको आसानी से संभाल लेंगे। एक तरीके से यहाँ पर पूरी सिटी को डंजन के अंदर टेलीपोर्ट कराने से rimuru के टीम को एक काफी बड़ा वाला एडवांटेज मिल जाता है, जिसकी वजह से rimuru को अपने लोगों को प्रोटेक्ट करने की चिंता भी नहीं रहती। अगर भाई ईस्टर्न एम्पायर को rimuru की कंट्री को डिस्ट्रॉय करना है तो सबसे पहले उसको डंजन के अंदर के सारे के सारे बॉसेस से लड़ना पड़ेगा। वैसे तो रैमरिस जो है वो अपने आप ही पूरी की पूरी सिटी को डंजन के अंदर तो टेलीपोर्ट नहीं करा सकती थी। यहाँ पर डंजन के अंदर हंड्रेड फ्लोर के ऊपर जो वेल्डोरा था, इसी वजह से रैमरिस जो है वो वेल्डोरा के मैजिकल्स का यूज करके rimuru की पूरी की पूरी सिटी को डंजन के अंदर टेलीपोर्ट करा देती है। यहाँ पर rimuru और रैमरिस का प्लान था कि अगर ईस्टर्न एम्पायर से कोई भी बंदा आएगा तो वो सबसे पहले देखेगा कि भाई rimuru की सिटी यहाँ से गायब हो चुकी है। तो यहाँ पर बिना कुछ जाने ईस्टर्न एम्पायर को जो है वो किसी न किसी बंदे को हमारे डंजन को चेक करने के लिए भेजना ही पड़ेगा। और आगे चलकर ऐसा ही कुछ होता है, जब ईस्टर्न एम्पायर को पता चलता है कि भाई rimuru की जो सिटी है वो रातों रात गायब हो चुकी है और वहाँ पर उसके सिटी के अंदर बस भाई एक डंजन का गेट ही दिखाई दे रहा है। और उसके बाद में होना क्या था, ग्यादरा जो है वो यूकी के कहने के बाद में तीन कंपोजिट डिवीजन के सोल्जर्स को rimuru के डंजन को कॉन्करर करने के लिए भेज देता है और वहाँ पर खुद ग्यादरा वेस्ट नेशन के साइड में चला जाता है, क्योंकि वहाँ पर उसको डीमन लॉर्ड rimuru के बारे में और भी इंफॉर्मेशन को गैदर करना था। ये जो तीन कंपोजिट डिवीजन के सोल्जर्स थे जिनका नाम था शिन, शिंजी और लास्ट वाले का मार्क, ये तीनों के तीनों जो है वो दूसरी दुनिया के अंदर से reincarnate हुए थे। इसलिए ये लोग बहुत ही ज्यादा कम टाइम के अंदर ही अपनी यूनिक स्किल और पावर्स का यूज करके rimuru के डंजन के फिफ्टी फ्लोर के ऊपर पहुंच जाते हैं। और डंजन को आधा पार करने की वजह से इन लोग के पास में भाई बहुत सारे गोल्ड कॉइन्स आ जाते हैं और साथ ही डंजन के अंदर इन लोग को यूनिक टाइप के वेपन्स मिलते हैं जिसके अंदर एक स्लॉट रहता है। लाइक अलग अलग वेपन्स के ऊपर स्लॉट्स रहते हैं जिनके अंदर आप एलिमेंट की कोर डाल के उस वाले नॉर्मल से दिखने वाले वेपन को एक मैजिकल वेपन बना सकते हो। तो फिफ्टी फ्लोर के ऊपर कुरो और काइजन ने बनाए हुए यूनिक टाइप के वेपन्स मिलने के बाद में ये तीनों के तीनों कंपोजिट डिवीजन के जो सोल्जर्स है वो काफी ज्यादा खुश हो जाते हैं। वहाँ पर उनके अंदर एक कॉन्फिडेंस आ जाता है कि जैसे उन लोग ने एक से लेकर पचास तक सारे के सारे डंजन के फ्लोर्स को इजीली क्लियर कर लिया, वैसे आगे वाले फ्लोर्स को भी वो इजीली क्लियर कर देंगे। जहाँ पर हर बार की तरह एक रूम के अंदर बैठ के rimuru और रैमरिस जो है वो अपने डंजन के अंदर क्या सब हो रहा है वो देख रहे थे। जहाँ पर रैमरिस जो है वो rimuru को बोलती है कि अगर rimuru तुमको पता है कि ये तीनों के तीनों बंदे जो है वो ईस्टर्न एम्पायर के स्पाई है तो हम इन तीनों को पकड़ के उनसे पूछताछ क्यों नहीं कर रहे हैं। जहाँ पर rimuru बोलता है कि मैं जानना चाहता हूँ कि ये तीनों के तीनों अपने डंजन के अंदर कितना आगे जा सकते हैं और वैसे भी इन लोग के इतना आगे आने की वजह से अपने डंजन का फ्री में प्रमोशन ही हो रहा है। एक टाइप से इन लोग को देख के दूसरे लोग भी अपने डंजन को कॉन्कर करने का ट्राई करेंगे। rimuru की ये बात सुन के वहाँ पर वेल्डोरा और रैमरिस जो है वो rimuru की एकदम से तारीफ करने लग जाते हैं। वो बोलते हैं कि भाई यहाँ पर क्या प्लान है तुम्हारा, तुम तो भाई काफी बड़े वाले जीनियस ही हो। उसके बाद में rimuru, रैमरिस और वेल्डोरा जो है वो अपना खाना पीना लेके एक बहुत बड़ी वाली स्क्रीन के आगे जाके बैठ जाते हैं, जहाँ पर भाई ये लोग डंजन के अंदर क्या हो रहा है वो सब लाइव देख रहे थे। अब ये तीनों के तीनों ईस्टर्न एम्पायर के जो सोल्जर्स थे वो सिक्सटी फ्लोर के ऊपर पहुंच गए थे, जहाँ पर उन लोग का सामना होना था सिक्सटी फ्लोर के गार्डियन एडलमैन और उसके चेले albert के साथ में। स्टार्टिंग में एडलमैन और albert जो थे वो होली एम्पायर रूबरिस के होली नाइट्स हुआ करते थे, लेकिन वहां पर सेवन लुमिनारिस की वजह से उन लोग को भाई अनडेड बना दिया गया था। और अनडेड बनने के बाद में आगे चलकर एडलमैन और albert जो है वो क्लेमैन के सेवन फिंगर्स को ज्वाइन कर लेते हैं, लेकिन बाद में जब शूना इसको हरा देती है उसके बाद में एडलमैन जो है वो अपने मॉन्स्टर फेडरेशन को ज्वाइन कर लेता है और अपने मॉन्स्टर फेडरेशन को ज्वाइन करने के बाद में एडलमैन जो है वो rimuru को एक तरीके से गॉड जैसा मानता है, क्योंकि rimuru को वर्शिप करने के बाद में एडलमैन जो है वो फिर से अपना होली मैजिक यूज कर पाता है और साथ ही एक अनडेड होने की वजह से वो होली मैजिक के सामने काफी ज्यादा कमजोर पड़ जाता था। लेकिन rimuru को ज्वाइन करने के बाद में उसके पास में एक यूनिक स्किल आ जाती है, जिसकी वजह से उसके ऊपर कोई भी होली मैजिक या कोई भी फिजिकल अटैक जो है वो वर्क नहीं करता है। और जब ईस्टर्न एम्पायर के ये जो तीन सोल्जर्स है वो सिक्सटी फ्लोर के ऊपर पहुंच जाते हैं, जहां पर इन तीनों को देखने के बाद में एडलमैन और albert जो है वो एक दूसरे को देख के थोड़ी सी स्माइल करते हैं, जहां पर albert जो है वो काफी ज्यादा एक्साइटेड हो जाता है कि वो फाइनली भाई अपनी पावर्स को शो करके rimuru समा को अपना वर्थ बता सकता है। वहां पर एडलमैन जो है वो albert से बोलता है कि अपनी पूरी की पूरी पावर्स का यूज करके आज यहाँ पर दिखा दो कि हम अपने गॉड rimuru समा से कितने ज्यादा लॉयल है। और उसके बाद में होना क्या था, सिक्सटी फ्लोर का दरवाजा जो है वो एकदम से बंद हो जाता है और कुछ ही टाइम के बाद ही ये जो फाइट है वो एकदम से खत्म हो जाती है। जहाँ पर rimuru सबसे पहले ये फाइट देख के एकदम से शॉक में चला जाता है। वहां पर rimuru ने सोच के रखा था कि ये वाली फाइट जो है वो काफी ज्यादा इंटेंस होने वाली है। इसके अंदर rimuru ने सोच के रखा था कि भाई इन तीनों के पास में तो भाई यूनिक टाइप के वेपन्स आ चुके हैं और इन यूनिक वेपन्स के सामने एडलमैन और albert जो है वो थोड़ी बहुत स्ट्रगल कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर ये जो फाइट है वो शुरू होती ही खत्म हो गई। यहाँ पर एडलमैन जो है वो अपने थ्रोन से हिला तक नहीं था, इन तीनों के तीनों सोल्जर्स को भाई अकेले albert ने ही पूरा का पूरा डिस्ट्रॉय कर दिया था। जिसके अंदर सबसे पहले मार्क जिसके पास में यूनिक टाइप की एक्स थी जहाँ पर मार्क जो है वो अपने एक्स का यूज करके albert के ऊपर अटैक करता है, लेकिन वहाँ पर albert जो है वो अपनी कर स्वॉर्ड का यूज करता है और उस वाले अटैक को ब्लॉक करता है और अगली पलों में अपनी स्वॉर्ड का यूज करके सीधा भाई मार्क के सर को धड़ से उड़ा देता है। और ये देखने के बाद में वहाँ पर शीन जो है वो एकदम से शॉक में चली जाती है। वहाँ पर वो albert के ऊपर अटैक करने से डर रही थी, जहाँ पर इसी डर की वजह से albert को और एक ओपनिंग मिल जाती है। वहाँ पर albert जो है वो मौके का फायदा उठा के सीधा शिन को भी मार देता है और वहाँ पर अपने दोनों दोस्तों को मरते हुए देख के वहाँ पर शिंजी जो है वो एकदम से होली कैनन का यूज करता है। यहाँ पर ये जो होली कैनन जो अटैक है वो सीधा अनडेड लोगों को खत्म ही कर देता है, लेकिन इस वाले अटैक से albert को कुछ भी नहीं होता और वो शिंजी को भी मार देता है। जहाँ पर rimuru ये वाली फाइट को देख के एकदम से शॉक में चला जाता है, क्योंकि यहाँ पर जैसा उसने सोचा था वैसा बिल्कुल भी नहीं हुआ था। जहाँ पर rimuru बोलने लग जाता है कि एडलमैन और albert जो है वो इतनी ज्यादा स्ट्रॉन्ग कैसे हो गए। जहाँ पर रैमरिस हंसते हुए बोलती है कि ये सब तो मेरे प्लान का हिस्सा था। rimuru के पास से यूनिक ग्रेड के वेपन मिलने के बाद में एडलमैन, albert और जो अनडेड ड्रैगन है इन तीनों ने मिलकर बहुत सारी ट्रेनिंग करी और वेल्डोरा की वजह से डंजन के अंदर जो बहुत सारे मैजिकल्स जमा हो गए थे उनका यूज करके इन तीनों ने अपनी पुरानी वाली पावर जो है वो फिर से रिगेन कर ली। जहाँ पर रैमरिस बोलते हैं कि अभी फिलहाल एडलमैन जो है वो एक व्हाइट से व्हाइट किंग बन चुका है और वहाँ पर जो अपना albert था वो एक डेथ नाइट से डेथ पैलेडन बन चुका है और अभी उनके अंदर जो मैजिकल्स का अमाउंट है वो एक तरीके से आज डीमन जितना है। और अगर हम यहाँ पर एडलमैन, albert और उस वाले अनडेड ड्रैगन की पावर्स को कंबाइन करें तो इन तीनों की पावर्स जो है वो किसी एक स्मॉल कंट्री को डिस्ट्रॉय भी कर सकती है। जहाँ पर राफेल rimuru से बोलती है कि albert के पास में जो यूनिक स्किल है होली डिमोनिक रिवर्सल, इस वाली यूनिक स्किल की वजह से albert के ऊपर किसी भी टाइप का होली मैजिक जो है वो वर्क नहीं करता। साथ ही albert के ऊपर किसी भी टाइप के फिजिकल अटैक जो है वो वर्क नहीं करेंगे। जहाँ पर rimuru बोलता है कि ये लोग तो अभी काफी ज्यादा पावरफुल हो चुके हैं, इन लोग को अभी फिलहाल हमको सिक्सटी फ्लोर के ऊपर तो बिल्कुल भी नहीं रखना चाहिए। तो वहाँ पर rimuru डिसाइड करता है कि इन लोग को हम अभी फिलहाल सेवेंटी फ्लोर वाले बॉस से रिप्लेस कर देते हैं। जहाँ पर rimuru एडलमैन और उसके टीम को एक मीटिंग के लिए बुलाता है। वहाँ पर वो लोग डिसाइड करते हैं कि सिक्सटी फ्लोर के ऊपर इन लोग के जगह अभी एलिमेंटल कोलोसस जाएगा और एडलमैन, albert और अनडेड ड्रैगन जो है वो सेवेंटी फ्लोर के ऊपर जाएंगे। यहाँ पर एक टाइप से सारी की सारी प्रॉब्लम जो थी वो सॉल्व हो चुकी थी, लेकिन वहाँ पर डियाब्लो rimuru से कुछ बोलता है। वहाँ पर डियाब्लो rimuru से बोलता है कि rimuru समा आपसे गैदरा नाम का बंदा मिलना चाहता है। गैदरा जो था वो ईस्टर्न एम्पायर का बहुत बड़ा वाला मैच था, लेकिन इस टाइम पे भाई ईस्टर्न एम्पायर जो है वो वेस्टर्न नेशंस के ऊपर अटैक करना चाह रहा है। तो इस टाइम पर गैदरा फिलहाल rimuru से क्यों मिलना चाहता है, इसलिए यहाँ पर rimuru को जो है वो गैदरा के ऊपर थोड़ा सा शक हो रहा था। इसलिए वहाँ पर शिवॉन जो है वो rimuru से बोलती है कि आपको इस वाले गैदरा नाम के बंदे से नहीं मिलना चाहिए। तो rimuru सभी के बात सुन के वहाँ पर गैदरा से मिलने का टालने वाला ही था कि वहाँ पर एडलमैन कुछ बोलता है। एडलमैन वहाँ पर बोलता है कि यहाँ पर हो सकता है कि ये जो गैदरा है वो मेरा पुराना वाला दोस्त निकले। जहाँ पर एडलमैन बोलता है कि गैदरा जो है वो मेरा पुराना वाला दोस्त है जो कि अपने यूनिक स्किल रीइंकार्नेशन का यूज करके बहुत ज्यादा टाइम से जिंदा है और गैदरा ही था जिसने कि एडलमैन और उसके दोस्तों को सेवन लुमिनारीज से बचाया था। तो एडलमैन की ये सब बातें सुन के वहाँ पर rimuru जो है वो गैदरा से मिलने के लिए मान जाता है। गैदरा जो है वो rimuru के बारे में सब कुछ जानता था कि rimuru डीमन लॉर्ड कैसे बना, इसलिए वो वेस्टर्न नेशंस के ऊपर अटैक करने के टाइम पे rimuru को गुस्सा नहीं दिलाना चाहता था। यहाँ पर वैसे तो गैदरा को इस वाले वॉर से कुछ भी फर्क नहीं पड़ता था कि रुद्रा इस वाले वॉर को जीतता या हारता है। अगर रुद्रा इस वाले वॉर को हार जाता है तो ईस्टर्न एम्पायर का क्या होगा। यहाँ पर गैदरा को यूकी के प्लान के बारे में भी पता था कि भाई जब ईस्टर्न और वेस्टर्न नेशंस के बीच में वॉर हो रहा होगा तब जाके यूकी जो है ईस्टर्न एम्पायर के ऊपर अपना कब्जा कर लेगा। फिर भी ये सब जानते हुए गैदरा ने यूकी को रोकने के लिए कुछ भी नहीं करा, बल्कि यहाँ पर उसने यूकी के साथ में मिलकर अपने गोल को पूरा करने का सोचा। यहाँ पर गैदरा का मेन गोल था कि उसको भाई सेवन लूनारिस को मारना था, क्योंकि हजारों सालों पहले सेवन लुमिनारिस ने गैदरा के फ्रेंड एडलमैन और उसके दोस्तों को एक जगह पे ट्रैप करके उनको मार दिया था, जिसकी वजह से एडलमैन जो है वो एक तरीके से अनडेड बन चुका था। और अपने दोस्त के साथ में इतना सब होने के बाद में वहां पर गैदरा डिसाइड करता है कि वो हजारों सालों तक जिंदा रहेगा और जब तक वो सेवन लुमिनारिस से अपने दोस्त का बदला नहीं लेता तब तक वो शांत नहीं बैठेगा। लेकिन जब उसको पता चलता है कि सेवन लुमिनारिस को rimuru और उसके टीम ने मिलकर मार दिया है, तब वहां पर वो सोचता है कि अभी फिलहाल उसका ईस्टर्न नेशंस के साथ में मिलकर वेस्टर्न नेशंस के ऊपर अटैक करने का कोई भी मतलब नहीं है। और यहाँ पर अभी फिलहाल गैदरा का जो दोस्त है एडलमैन वो अभी rimuru के अंडर काम कर रहा है, इसलिए वहां पर गैदरा भी डिसाइड करता है कि वो ईस्टर्न नेशंस को छोड़कर सीधा rimuru के अंडर ही काम करेगा। इसलिए वहां पर गैदरा जो है वो शिंजी और बाकी दो लोगों के साथ में मिलकर rimuru से मिलने जाते हैं, जहाँ पर वो ईस्टर्न एम्पायर के मूवमेंट्स के बारे में rimuru से बात करेंगे। जहाँ पर आगे चलकर rimuru जो है वो गैदरा को एक काम देता है, जिसके अंदर गैदरा को ये करना होता है कि उसको कैसे भी करके ईस्टर्न एम्पायर के जो सोल्जर्स है उनको rimuru के डंजन के अंदर आने के लिए मनाना पड़ता है। लाइक गैदरा को ईस्टर्न एम्पायर के सोल्जर्स को डंजन के अंदर मिलने वाले वेपन्स और गोल्ड का लालच देना था, जिसकी वजह से सारे के सारे सोल्जर्स जो है वो सीधा डंजन के अंदर ही फाइट करने के लिए आ जाए। और डंजन के अंदर फाइट होगी तो यहाँ पर rimuru के टीम को बहुत बड़ा वाला फायदा होगा, जिसकी वजह से अगर फाइट के अंदर rimuru के टीम से कोई मारा भी जाता है, जहाँ पर वो रैमरिस ने बनाए हुए ब्रेसलेट का यूज करके फिर से वापस जिंदा हो सकते हैं। तो, तो इसके बाद के आने वाले वीडियो के अंदर हमको पता चलेगा कि rimuru के डंजन के बाकी के फ्लोर के बॉसेस कौन होने वाले हैं और लास्ट में रुद्रा और गीक क्रिम्सन का कौन सा वाला गेम है जिसकी वजह से ये वाला वॉर जो है वो हो रहा है। तो आगे आने वाली वीडियोस भी काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो फटाफट से इस वाले चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो होपफुली गाइज आपको आज का ये वीडियो पसंद आ गया होगा। तो चलो गाइज आज के इस वीडियो के लिए बस इतना ही। मैं मिलता हूँ आपको आगे आने वाले किसी वीडियो के अंदर, तब तक के लिए सायोनारा।